नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने channel health tips in Hindi में। दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कुछ ऐसे तेलों के बारे में जानकारी जिससे आप ये जान सकते हैं कि आप कौन सा तेल आपके लिए सही है और स्वास्थ्यवर्धक है। लेकिन इस वीडियो को देखने से पहले प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, जिससे आप मेरी हर नई वीडियो से अपडेट होते रहें और साथ के साथ इसे लाइक व शेयर करना बिल्कुल मत भूलें। दोस्तों, भारतीय खाने में सरसों, नारियल का तेल, देसी घी का इस्तेमाल ज़्यादा होता है और यह अभी से नहीं, बरसों से हो रहा है। इसलिए यह न सिर्फ हमारे बल्कि हमारे पूर्वजों की जीन्स में भी बसा है। इसलिए हम अपने पूर्वजों द्वारा खाए जाने वाले तेल को ही खाना चाहिए, जैसे पंजाबी सरसों का और दक्षिण भारतीय नारियल का तेल खाते आ रहे हैं। एक व्यक्ति को प्रतिदिन अधिकतम तीन चम्मच घी या तेल आदि वसा का प्रयोग जरूर करना चाहिए। एक ही तेल को कई बार गर्म करके उसी में बार बार खाना पकाने से वो तेल ट्रांस फैट बन जाता है। इससे आपको बचना चाहिए। सभी प्राकृतिक तिलहन से बने तेल खाना स्वास्थ्य की दृष्टि से ठीक है। सरसों, तिल, मूंगफली, नारियल के कच्ची घानी से निकले तेल ही सबसे अच्छे होते हैं। कैंसर फैलाने वाले फास्फोरिक एसिड, हेक्जिन और कास्टिक सोडा रिफाइंड अधिक मात्रा में होते हैं, इसलिए रिफाइंड तेल हानिकारक होते हैं। कृत्रिम तरीके से निकाले गए तेल सभी के सभी नुकसानदेह हैं। कच्ची घानी व एक्सपेलर से निकले तेल खाने चाहिए। आज दोस्तों आपको इसलिए ये भी बहुत जानना जरूरी है कि आपके लिए कौन सा तेल स्वास्थ्यवर्धक है। तो चलिए दोस्तों जानते हैं कुछ ऐसे ही तेलों के बारे में। नंबर एक, मूंगफली का तेल। मूंगफली का तेल और तेलों के मुकाबले कहीं ज़्यादा लाभकारी होता है। ये तेल कैंसर से लड़ने में मदद करता है और पाचन क्रिया में सुधार लाता है। यही नहीं, इसमें palmitic acid, oleic acid, stearic acid और लिनोबनानिलिक एसिड पाए जाते हैं, जो शरीर को दुरुस्त बनाते हैं। नंबर दो, सरसों का तेल। सरसों के तेल में beta carotene, fatty acid, iron, calcium और मैग्नीशियम जैसे पोषक तत्व भरपूर मात्रा में होते हैं। इसके अलावा इसमें 6% ओमेगा थ्री फैट और 15% ओमेगा सिक्स सहित दो आवश्यक फैट होते हैं। ये हृदय के लिए बहुत लाभकारी माने जाते हैं क्योंकि ये कोलेस्ट्रॉल के स्तर को संतुलित करते हैं। नंबर तीन, जैतून का तेल। जैतून के तेल में फैटी एसिड की पर्याप्त मात्रा होती है, जो हृदय रोग के खतरों को कम करती है। मधुमेह रोगियों के लिए यह काफ़ी लाभदायक है। शरीर में शुगर की मात्रा को संतुलित बनाए रखने में इसकी खास भूमिका है, इसलिए आहार में इस तेल का प्रयोग किया जाता है। नंबर चार, नारियल तेल। नारियल तेल में फैट की मात्रा नहीं होती। नारियल तेल से बने व्यंजन पकवान खाने से भूख नियंत्रण में रहती है। नारियल तेल वजन मोटापा नियंत्रण यानी कि वजन कम करने में मदद करता है। नारियल की चटनी खाने में स्वादिष्ट और पौष्टिक गुणों से भरपूर है। नारियल का तेल इडली और डोसा आदि में इस्तेमाल किया जाता है। नंबर छः, बादाम का तेल।
बादाम के तेल का रोजाना प्रयोग करने से हमारा शरीर तंदुरुस्त रहता है। बादाम खाने से दिमाग तेज होता है और बादाम के तेल का रोजाना प्रयोग बुद्धि और नसों के लिए फायदेमंद साबित हुआ है। यह पेट की तकलीफों को दूर करने के साथ ही आंत का कैंसर होने से भी बचाता है। बादाम तेल के नियमित सेवन से कोलेस्ट्रॉल कम होता है, यानी कि यह दिल की सेहत के लिए भी अच्छा है। नंबर सात, अखरोट का तेल। अखरोट के तेल में मोनोसैचुरेटेड फैट्स भरपूर मात्रा में पाया जाता है। इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड जैसे linoleic acid, alpha linolenic acid और एराकिडोनिक एसिड भी काफ़ी मात्रा में मिलते हैं। इसका नियमित सेवन खून में बुरे कोलेस्ट्रॉल को कम कर अच्छे कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाता है। अखरोट में प्रचुर मात्रा में विटामिन ई मौजूद होता है और विटामिन ई शरीर को हानिकारक ऑक्सीजन से सुरक्षा देता है। नंबर आठ, तिल का तेल। तिल के तेल की तासीर गर्म होती है, इसलिए इसका इस्तेमाल सर्दियों में बहुत होता है। यह कैल्शियम का बहुत अच्छा स्रोत है, इसलिए इसे खाने से हड्डियां और दांत मजबूत होते हैं। यह पाचन की प्रक्रिया में सुधार, दिल के स्वास्थ्य में वृद्धि, शिशु स्वास्थ्य की रक्षा और कैंसर को रोकने में मदद करता है। नंबर नौ, अलसी का तेल। अलसी की तरह अलसी के बीजों में मौजूद ढेर सारा तेल भी अनेक प्रकार की औषधियों का भंडार है। इसमें विटामिन ई और ओमेगा थ्री फैटी एसिड भरपूर मात्रा में पाया जाता है। इसके अलावा इसमें अनेकों तत्व जैसे कि पोटेशियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम, लोहा, copper, zinc, protein, vitamin B आदि भी पाए जाते हैं। नंबर दस, वनस्पति तेल। वनस्पति तेल को घी की तुलना में ज़्यादा स्वास्थ्यवर्धक माना जाता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इसमें ओमेगा थ्री जैसे तत्व होते हैं जो शरीर के लिए ज़रूरी माने जाते हैं। अब वनस्पति तेल का एक और फ़ायदा सामने आया है। इसमें कहा गया है कि प्रोस्टेट कैंसर के मरीजों के लिए वनस्पति तेल, घी या अन्य पशु प्रोडक्ट तेल की जगह वनस्पति तेल का इस्तेमाल करें और कैंसर को फैलने से रोकें। वनस्पति तेल के इस्तेमाल से आपकी उम्र भी बढ़ जाएगी। तो दोस्तों, ये थे कुछ ऐसे तेल जिनका आप खाने में इस्तेमाल कर सकते हैं और अपना स्वास्थ्य बनाए रख सकते हैं। बस ये शर्त है कि ये तेल अच्छे होने चाहिए। तो दोस्तों, आपकी ये जानकारी कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं। हम आप तक ऐसी ही नई और बेहतरीन जानकारियाँ पहुंचा सकें, इसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक व शेयर करना बिल्कुल मत भूलें। हम आपसे जल्दी ही मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखें, खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद।